हे दोस्तो क्या आपने कभी spider technique के बारे में सुना है अब इसे के लिए एक experiment करा गया था spiders के उपर जहां पर जब भी कोई spider एक web बनाता था तो web के पास जो scientist होते थे वो क्या करते थे एक tuning fork लेके उसको vibrate करते थे और vibrate करके उसके pass लेके जाते थे तो जब भी है ना scientist लोग ऐसी चीज़ कर रहे थे vibrations कर रहे थे तो spider immediately active होकर उस location पर जान लग गया उसने एक बार ये चीज़ करी दो बार चीज़ करी बट फिर थोड़े ताइम में उसको realize हो गया कि ये जो vibrations आ रहे हैं वो actual में उसके काम के नहीं है ये तो बस distraction है noise है जो कि उसे जिन्दा रहने में नहीं बलकि उसकी energy waste करा रही है जो simple सी spider technique है उसे हमें भी use करना चाहिए अपने जिन्दगी में अपने आपको distraction से बचाने के लिए आज कल आप देखो कि तो हर कोई आपके attention के लिए fight कर रहा है लोग कुछ भी use भी कर रहे है जो basically आपके लिए अच्छा नहीं है जो आपका waste of energy आप बोल सकते हो जबकि spider technique बताता है तीन golden rules पहला है refocus जैसी आपको मालम पढ़ जाए कि जो चीज आपके काम की नहीं है उससे focus हठा लो दूसरा know your weaknesses वो कौन सी चीज़े है जो आपको distract करा रही है उसे identify करना start करो और तीसरा avoid your weaknesses एक बर आपको पता चल गया कि आपको क्या चीज़े distract कर रही है आपके goals में आगे लेके नहीं जा रही है तो उसे फिर avoid करना start कर दो अब दिखो मुझे नहीं पता कि आपके जिंदगी में आपके लिए distractions क्या क्या है जैसे कि for example मेरे लिए कई बर content consume करना सिर्फ देखना भी वो मेरा distraction नहीं बलके मेरे काम के लिए है बिकोस मुझे content create करना है ऐसी आपके लिए भी कई सारी चीज़े अलग-अलग हो सकती है आपको क्या चीजों से अपना focus हटाना चाहिए कौन से distraction अपने जिंदगी से हटाना चाहिए वो मैं exactly तो नहीं बता पाऊँगा बट मैं आपको नहीं कुछ habits बता सकता हूँ जिन habits को अगर आप अपने अंदर ले के आओगे न तो यह आपको overall कई सारी distraction, weaknesses और problem से बचाएगा trust me आज की one of the biggest problem है जिसके जिसे जिन्दगी maximum लोग आगे नहीं बढ़ पा रहे उस top 1% पे नहीं आपा रहे वो इसलिए करने लिए बात करें को बात करें लिए मेरे लिए कहा बात करें हमेले बहुत ज़या है आज की टाइम पर जो चीज के हमें ज़रूरत है वह है इन distraction से बचने बचने की इसलिए आज के इस वीडियो में हैजिंसी कुछ habits को बताने वाला हूँ बट मैं आपको कुछ habits बताने वाला हूँ, जो habits को अगर आपको अपनी जिन्दगी मिलाओगे तो पक्का पक्का यह आपको distraction से बचके अपने goals पे अपनी जिन्दगी में आगे बढ़ने में help करेगा अब habits से लेटेड भी बहुत बड़ी गलती जो maximum लोग करते हैं कि हमेशा हम लोग सोचते हैं हमें जिन्दगी में बड़ी-बड़ी habits लेका आना है जैसे जिम जाना, कई सारी books पढ़ना और इतने tough-tough habits बनाने के कोशिश करते हैं कि कभी वो हमारे जिन्दगी में अप्लाई ह जैसे कि मैं आप लोग से question भी पूछता हो ये, new year को start हुए around 6 महीने हो गया, अभी तक क्या आपने अपने goals पर काम करना start के है, habits अपने इंदर डाली है, maximum लोगों ने ने डाली होगी, तो गैल इसका भी तोड़ी यही है, कि हमेना बड़ी-बड़ी habits के बजाए, कुछ छो useful productive tips, यह सारी books के helps है, मैं आपको बताने वाला हूँ, उन habits के बारे में, बीस habits में आपको बताने वाला हूँ, और इसमें से top 3 habits, जिसके पर मैं काम करने वाला हूँ, फोकस करने वाला हूँ, वो भी आपको बताऊंगा, और मैं चाहूँगा कि आप भी comment करके बताना, इन 200 tiny आप कौन सी हैबिट्स अपनी लाइफ में अप्लाय करने वाले हो और यह बस मैं एंगेजमेंट के लिए नहीं बो रहा हूँ इसके पीछे बहुत अच्छा रीजन भी है जो मैं आपको वीडियो के एंड में बता हूँ ठीक है तो अभी स्टार्ट करते हैं पहली टाइनी है अब इसका मैं आपको एदम रीसेंट लेता हूँ मेरा अभी जैसे कि ना बारिश नहीं हो रही थी बड़ अचानक से बारिश होना स्टार्ट होगे मुझे बाहर जाना था जूस लेने कुछ तो काम करने जाना था और तब मुझे जरूवत थी च्छतरी की नो च्छतरी लेकिन आपको इक शॉकिंग फैक्ट बता हूँ Ikea ने एक रिसर्च करी थी जिसके अकॉर्डिंग एक एवरेज परसें अपनी जिंदगी में 6.5 महीने वेस्ट कर देता है चीजों को बस ढूंडने में साड़े 6 महीने बहुत होते हैं मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि क इसे आप अपने 10 साल के गोल 6 महीने में पूरे कर सकते हो सोचो वो 6 महीने तो हम लोग के चीजे ढूंडने में निकल जा रहा है तो अगर यह चोटी सी बैदध हम लोग अपने अंदर लाएंगे लाइब्रेटियन वाली तो यह हमारे 6 महीने बचाने में जिंदगी के 6 मही अब लाइब्रेटियन मतलब क्या है मेरा विख आपने देखा होगा जब आप कहीं फार्मसी में जाते हो या लाइब्रेटियन के पास जाते हो तो उनके पास तो यह थाजन्स ओव दवाईयां होती है बुक्स होती है पर फिर भी वो और कैसे स्पेसिक बुक की तरफ पहु सिमिलरली आप भी ट्राय करो कि maximum चीजों को जो आपको बार बार अटली जरुद पढ़ती है जिन चीजों की वो प्रॉपर जगे पर है ना स्टार्टों यहां वहां कहीं पे भी चीजे फेकने के बजाए उनके प्रॉपर प्लेस पर रखोगे तो यह सिंपल सी टेक्निक आ कमाल के हैबिट अभी आते हैं सेकेंड हैबिट पे जो है कीप चैलेंजिंग यॉसल्फ आपने चीज कई बार सुनी होगी कि हमें ना कमफर्ट जोन में नहीं रहना चाहिए हमें आपने आपको चैलेंज करना चाहिए अपनी माइंड और बॉड़ी को राइट ठीक है यह कर अगर आप 6 हफते दोगे तो 6 हफते में भी complete हो जाएगा similarly अपने आपको चैलेंज करने के लिए अपने आपको deadlines दो कोई काम जो आपको लगता है शाद 10 दिन लगेंगे उससे 7 दिन में complete करने की कोशिश करो यह simple habit भी आपका बहुत time भी बचाएगा और आपको बहुत productive भी बनाएगा इसके बाद जो next habit आपको करनी है वो है study personal finance and financial literacy आपको पता है one of the best book जिसने मेरी पूरी जिंदगी बदल दी वो थी रिजटाइट पूर डेट ठीक है और वो बुक किसके बारे में simple simple चीजे भी नहीं पता है जो आपे पता होना बहुत जरूरी है इसलिए जितना हो सकता है पैसे के बारे में सीखते भी रहो और सीखने के साथ साथ यह next habit भी जरूर करना आपको थे फ्रांस में एक study करी गई थी बीस साल तक जिसमें 65 यह से ज्यादा के 3600 participants को board games जैसे के chess, bridge या sudo को यह सब खेलने बोला गया और इसका result यह आया यह सब चीज ने उनकी cognitive functionality को बहुत बढ़ा दिया उनका जो memory था 23 होने लग गया, 15% उनको reduction अनलग गया उनके depression में तो similarly आप भी काम वाम तो करते हो यह बात सही है बट कभी कभी game खेलना भी start कर दो मैं देखता हूँ कि यार आजकल है हम लोग जित्ता भी free time मिलता हम लोग real scroll करते रहते हैं passively कुछ ना कुछ सिफ देखते रहते हैं वो चीज हमारे brain के लिए इतनी अच्छी नहीं है टाइम जो बहुत limited है अगर हमारे पास है कोई सोना होगा बहुत महेंगी चीज होगी तो हम उसे बहुत समाल के रखेंगे ना उसे production में रखेंगे लेकिन जहां हमारे time की बात आती है जो कई बार हो सोने से हीरे से भी ज्यादा कीमती है उसे हम ऐसी जाने देते है उसे ऐसी लिंक दे दूगा अब ब्लानिंग का मतलब यहीं कि आपको बहुत जादा डीटेल में ब्लान करना है लेकिन अगर आप ऐसा तुठा पुठा प्लान भी बनाते हो तो भी बहुत है बोलते हैं आप बैड प्लैन इस बेटर देन नो प्लैन इसलिए कुछ ना कुछ प्लैन ज जो है ना उसे सबसे पहले करना चाहिए विकॉस आपने भी नोटिस क्या होगा जब भी हम लोग सुबा सुबा उठते हैं तो हमारे नदर राच से कंपरिटिवली ज्यादा मोटिवेशन होता है ज्यादा एनरजी होती है ना वह में सबसे बेस्ट यूटलैस करना चाहिए इंदम हाय प्रियरिटी और मुश्किल टास्कों कंप्लीट करने के लिया तो यह चीज़ भी करना स्ट करो एक और है जो आपके टाइम से रिलेटेड़ आपको हेल्प करेगी जो है ऑटोमेट एवरिटिंग एक बुक है जो मैंने पढ़ा है प्रोक्रास्टिनेड ऑन परप करने में जिसे author significant काम बोलता है तो इससे बेटर आप ऐसे significant काम करो जो कल आपका time बचा दे जैसे कि मैं रोज खुद से editing करता हूँ तो ये मेरे लिए priority task रहेगा लेकिन अगर मैं इससे अच्छा किसी को hire कर लू तो इससे मेरा आने वाला time बचेगा तो आप भी ऐसे काम हो पर focus करो जो आपका आने वाला time बचेगा इसमें automation और delegation आपकी काफी धा help कर सकता है इसके साथ साथ एक और छोटी से habit है जो काफी famous है वो है next, label your clothes आपने देखा होगा ना कई बर जो अमीर लोग होता है जैसे कि आपने Steve Jobs को शायद देखा होगा Mark Zuckerberg को देखा होगा यार इनके पास करोड़ो करोड़ो रुपय है वो लोग सेम टाइप के कबड़े रोज पहनता है क्यों? वो लोग चीज में बिलीफ करता है जिसे बोलता है decision fatigue और इस चीज मैंने भी पर्सनली नोटिस किया है कि आप सुबह में आपको decision लेना है दिन के starting में तो आप बड़े-बड़े decisions सोच समझ के ले लेते हो लेकिन रात होते होते हैं हमारे decision लेनी के ability हो थोड़ी से deplete हो जाती है तब हमारे सामने कर कुछ अच्छा रख दो तो हम जाधा chances होते हैं कि उखा लेते हैं क्योंकि हम decision ले पाते हैं वो चीजे आप जरूर करो इसके साथ एक और tiny habit को club करो जो है don't be always available यार यह वाले में तो मैं बहुत सदा guilty हूँ मैं खुद भी कई वारन लोगों को no नहीं बोल पाता हूँ बट एक quote है कि the difference between a successful and really successful person is almost always say no to everything even Warren Buffett भी बोलता है मैं इतना अमीर इसलिए नहीं बन पाया क्यों कि मैंने बहुत सारे अच्छे अच्छे stocks को yes बोला वो इतने अमीर बन पाया विकास उनने कई सारे खराब खराब almost 99% खराब stocks को उनने no बोला तब जाके वो इतना rich बन पाया similarly तो आज की time मैंना distractions बहुत है हम सब किसी ना किसी चीज में हमेशा busy ही रहते हैं बट इस busyness को खतम करके हमें actual में अपने goal पर focus करके आगे बढ़ना है तो हमें no बोलना सीखना पड़ेगा अब no exactly कैसे बोलना है यह चीज में भी बहुत struggle करता था पर मैं काफी better हो चुक हूँ पहले से और उसके पीछे एक reason है books की कुछ बाते थी जो मैंने इस वीडियो में बताई है जो आप आया बटने description से जाके देख भी सकते हो ठीक है अभी के लिए आते है next habit पर जो है be a wanderer आपको बता है Steve Jobs अक्सर Silicon Valley में walk पर जाते थे कई बार तो अपने clients और colleagues को लेकर भी walk पर चले जाते थे जिससे दो काम एक साथ हो जाते थे एक तो उनकी health भी अच्छी रहती थी walking करने के वज़े से और उनको कोई सारे काम और meeting भी हो जाती थी ऐसी James Clear भी अपनी book Atomic Habit में बोलते है कि club your good habit with a bad one क्यों कई बार अग सिफ good good habit करने जाएंगे तो नहीं हो पाएगा बट कोई good habit को bad habit से मिला देंगे तो वह चीज़ करना असान होगी जैसे कि for example अगर आप reels सिफ बैठे बैठे देखते हो तो इससे क्या हो रहा है आपका दिमाग भी खराब हो रहा है आपके फिजिकली भी इनक्ट वह इससे अचा है अगर आपको रील्स देखना ही है health related एक और अच्छी habit आती है जो है maxima by minima अब दिखो हर कोई है आप बहुत अच्छी body बनाना चाहता है जिम जाना चाहता है लेकिन कई बार लोग जिम जानी पाते है तो इसका simple hack यही है कि आप कोई ने कोई एक ऐसी exercise करो दिन में जो बहुत powerful होती है सिफ एक minute exercise करो जिसमें आप planks, push-ups, surya namaskar या ऐसी कोई complex exercises करो जिसमें कई सारे body parts आपके hit हो जिसे आप minimum time में maximum gains achieve कर सकते हो बड़ यह habit से कोई फाइदा नहीं होकर आप यह next tiny habit है वो नहीं follow करोगे जो है make a do not eat list आपको पता चारली मंगर का एक famous mind model है जिसे वो बोलता है inversion maximum हम लोग goal setting करते हो या कोई भी चीज उनको achieve करना है तो यह सब सोचते हैं कि उन्हें क्या-क्या चीजे करनी है बड़ आजकल करने के लिए तो हजारों चीजे हैं तो better यह है कि हम उन चीजों पर focus करें कि क्या-क्या चीजे हमें नहीं करनी है जैसे कि शायद reels नहीं देखना है बहुत सारा शक्कर नहीं खाना है ऐसी आप do not eat list बना सकते हो आपको इता इंडिया में हर 10 में से एक बंदे को diabetes है और 4 में से एक बंदे को blood pressure है इसलिए seriously इस बात को seriously लो make a do not eat list एक list बनाओ जिसमें वो सारी चीजे लिखो जो आपको नहीं खानी है जैसे कि maybe शक्कर बहुत ज़दा नहीं खाना है sweets नहीं खाना है और इस list को आप इना धीरे-दरे smartly कर सकते को एक चीज लिखो यह तो नहीं खाऊंगा यह बहुत खराब है Chinese में भी बहुत खराब है मैं खोद दिन डॉक्टर के बाद गया था तो बहुत बहुत खराब है और उसके पीछे वह बहुत सारा agenda और यह सारी चीजे भी बोल रही थी कि Chinese food खाका कि हमारा youth खराब हो रहा है आजकल पेट में प्रॉब्लम्स बहुत बढ़ रही है कि मेरे भी पेट में थोड़ा प्रॉब्लम्स हो रही है तो इसलिए मैंने तो Chinese को इद्दम no बोल दिया है आप लोग भी कोई ऐसी चीज एक चीज से start करो जिसको आप totally no बोल दो कि यह तो खाना ही नहीं है और हर मत इसके अंदर आप एक एक चीज आड़ कर सकते हो जो आपको नहीं खाना है बस ऐसी करते करते है आपका डाइट प्लान हो जाएगा और similarly आप दूसरे गोल्स के लिए भी चीज को कर सकते हो अब इ पीचे छोड़ देता है जैसे कि पहले शाद बहुत सारे बिजनेसेस चलते थे लेकिन आज वही सारे बिजनेसेस सवाइव कर पार रहे हैं जो लोग online अपना प्रेसेंस बना रहे है अपना परसनल ब्रैंड बना रहे हैं क्योंकि इससे वह वोग ट्रस जीत पा रहे हैं इसमें से किसी एक चीज़ को तो शूट करो, किल कर दो, ठीक है? या आपको आपके comfort zone और आपके ego को drop करने में भी आपके help करेगी Next trick, मुझे लगता है हर इंडियन्स को और मुझे भी थोड़ी और बहुत जादा सीखनी चीए, वो यही है Reach everywhere 5 minutes before मैं नोटिस किया है, हम इंडियन्स के अंदर ने बहुत खराब बात है, कि हम लोग कभी भी ना कहीं पर भी टाइम पर नहीं जाता है अगर यह चोटी से हैबिट आपके अंदर डालेंगे, तो कई बार यह चीज़ हमारे लिए काम क्यों हो सकती है जैसे कि अगर आप किसी seminar में जा रहे हो, किसी इंसान से मिलने जा रहे हो, तो वहाँ पर 5 minutes पहले ही पहुँच जाओ यह आपका एक अच्छा impression बनाने में भी help करेगा, विकास maximum लोग टाइम पर नहीं आते है अब आते हैं थोड़ी digital habits के उपर, आजकल सब चीज़ digitally हो रही है, आप भी मुझे digitally देख रहे हो तो maximum जो बुरी आदेते बन रही है, वो digital life में तो बहुत ही खराब है तो उसकी कुछ habits में आपको बोलता हूँ, tiny habits जो हम apply कर सकते हैं अपनी life को better करने के लिए इवन नरेंदर मुदी जी ने भी कहा था, digital fasting follow करो, घर पे tech free zones बना के रखो विकोज यह सच में यह भी बहुत बड़ी problem बन चुक है हम सब की, कि हम लोग अपने mobile से और internet से दूर रही नहीं पा रहा है तो खेर कुछ techniques बताता हूँ जिनका use करके थोड़ा बहुत अपने आपको बचा सकते हैं इं digital नशो से इसमें कुछ habits आती है जैसे कि zero inbox technique जहांब है आपको दिन में या हफते में एक time बनाओ जब आप mail को खोलोगे और उसको देखोगे और वो खोलते time आपको na already four technique यूज करनी है मतलब reply, delete, do, delegate और defer जो भी चीज़े आप लगता है फटा फट reply काम हो सकता है खतम हो जाएगा तो उसको फटाक से reply कर दो 2 मिनिट के अंदर कुछ चीज़े काम की नहीं उसको delete कर दो कोई चीज आपको लगता है सच में urgent है तो एक habit, ऐसी एक और बहुत interesting habit है जिसे बोलते है 3M1C technique, एक simple technique मैं खुद यूज करना start के हो जो काफी जाधा time भी बचाता है, कि अगर कोई भी मैं किसी से chat कर रहा हूँ, किसी से बात कर रहा हूँ, मुझे लगता है chatting में सामने वाल इनसान को बराबर समझ नहीं आएगा, time ल लग जाता है, तो यह छोटी से habit भी आपका time भचाने में भी help करेगी, कि audio notes का use करना start करो, या सीधा calling करना start कर दो, हाँ यह चीज थोड़ी uncomfortable कई लोगों को लग सकती है, introverts को specially, but trust me यह आपका time भचाने में भी आपकी help करेगा, और better communication करने में भी help करेगा, इसके साथ साथ प्यारी habit जो है, green, yellow and red zones, मैंने personally यह चीज़ को notice किया है, कि मैं जब सुबा में gym जाता हूँ, तो मैं ज़्यादा energetic feel करता हूँ, अच्छे से gym कर पाता हूँ, और दिन भी ज़्यादा better निकल पाता है, energy के हिसाब से, ऐसी हर इंसान के कुछ green, yellow and red zones होते है, मतलब कुछ काम ह होते हैं, जो हमें ना, रात में हम से होगा ही नहीं, या दिन में हम से होगा ही नहीं, जिसए script लिखना है, तो मैं सबसे अच्छा script लिख पाता हूँ, जब सुबा सुबा लिखता हूँ, तो ऐसी आप भी देखो कि आपका कौन सा काम कौन सा zone में जाता है, और उसे Consuingो कोios स हिसाब से जिसे कि शाम में आपके creativity इतनी ज़ादा नहीं होती है तो वो time पर ऐसे काम करो जिसमें आपका धिमाग न लगे तब आप सीखने वाले काम करो content consume करो ऐसी अपने काम के वो list बना लो और फिर आजो next mode पर जो है जैन मोड में आने का solution ही है कि जब भी आपको important काम करते हो तो try करो notification को off कर सकते हो तो off कर दो कई सारे settings में आप देखो कि तो options होते हैं जिससे आप ना do not disturb mode या ऐसा कुछ करके अपने mobile को side में रख दो और distract free होके पो मो दो start कर दो जैसे कि मैं अभी करता हूँ इसका टाइमर सेट कर दो और उसके साब से जब तक वो timer चालो है तब तक zen mode में आ जाओ और वो टाइम पर कोई भी distractions को मत रखो इसी के साथ साथ एक और tiny habit जो है use productivity apps जैसे कि मैं एक app यूज करता हूँ जिसका नाम है one sec इसमें क्या होता है basically जैसे कि अगर मैंने कोई instagram खोलना है अशाद आपको दिख रहा नहीं होगा बट जब भी मैं instagram खोलता हूँ तो मैं को नह आपने कितनी बार attempt किया था यह instagram खोलने का और फिर पूछता है क्या आपको continue करना इंस्टाग्राम के लिए I don't want to open कई बार क्या होता है हम लोग इतना autopilot mode पर addicted हो जाता है चीजों से ना कि हम लोग सोचते हैं और बिना सोचते समझे चीज़े करना लगते हैं वो चीज से ल हमेशाँ बहुत बार हुआ है कि यार मुझे कोई चीज सीखनी है कोई चीज करनी है तो मैं डेटा बहुत सारे जमा कर लोगा बहुत सारे वीडियो सेव करके रखलूंगा लाइक करके रखलूंगा और उसका folder बना के डाउनलोड करता था बट फिर कभी action लेने के बार तो खरीदो वाद उसको खरीदने के बाद उसको यूज करो उसको पढ़ो ठीक है एट लिस्त उसको कम से कम एक दो घंटा दो और जब तक आपको एक दो घंटा का commitment यहाथ कुछ नहीं देख पाऊंगा, आपको लग रहे हैं कि आप भी ही नहीं देख पाऊंगे, आज नहीं देख पाऊंगे, तो अवाइड इट, ट्राइ करो इसको अवाइड करो, बिए अब उसको बाद में भी ना करो, बस यही थे वह इन में से कई सारी habits मैं already follow कर रहा हूं लेकिन कई सारी habits में follow नहीं कर रहा हूं इसलिए तीन habits जिसपे मैं personally follow करने वाला हूं जिनको ज्यादा जिस पर focus करने वाला हूं यही है अगर मैं कोई फालतु काम कर रहा हूं तो इसे क्लब करूँ है को अच्छी habits के साथ यह सोच रहा हूं मैं labor your clothes मैं सोच रहा हूं किया कपड़े सच में कपड़े डिसाइड करने खरीदने वर इतने बहुत टाइम विस्ट होता है तो मैं तो ऐसा सोच रहा हूं आप लोग अप 20 की best habits जो अभी सीखे आपने वो सब आप अपलाए नहीं कर पाऊगा तो अब क्या करो इन में से जित्ती भी habits है उन में से कोई 3 top 3 habits देख लो चोटी habits और उसको apply करना start करो एक बर वो आपके जिन्दगी में apply होना start हो जाती है फिर आप next habits पर जा सकते हो ठीक है यह चीज मै मैं आपको बताता है यह सारी habits मैं आपको कई सारी अलग अलग बुक से बताइए उस सब बुक के मैं reference description में दे दूँगा प्लस देखो कई सारे इन में से topics है जैसे time management कैसे करना है focus कैसे रखना है time management के ओपर तो मैंने कई सारे interesting videos बना है how to multiply your time करके जो book है उसके ओपर भी मैं करते हो अगर मेरे vision को support करते हो कि यार इंडिया में जादा book readers बने जाद स्यादा लोग books पढ़े और books की knowledge से आगे बढ़े तो इस चैनल को subscribe जरूर करना हो शैर भी जरूर करते ना इन videos को वैसे तो फालतू चीज़े बहुत share होती है बट कुछ अच्छी चीज़े भी हमारे अगर आपको लगता है यह चैनल डिजर्विंग है 5 मिलियन पहुचने में तो प्लीज हेल्प करना इसे 5 मिलियन पहुचने में अभी के लिए यह मिलते हैं नेक्स प्लेइलिस्ट में बबाए